नमस्कार दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है कि ऑप्शन सेलिंग में स्टॉप लॉस और टारगेट कैसे लगाएँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का जो स्टॉप लॉस होता है वो हिट नहीं होता है, बाउंस कर जाता है। तो मैं इस वीडियो में क्लियर बताने वाला हूँ कि मैं कैसे स्टॉप लॉस अपना लगाता हूँ, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए। तो चलिए हम चलते हैं अपनी पोजीशन में, और एक पोजीशन मेरी रनिंग चल रही है, उसमें हम लोग स्टॉप लॉस और टारगेट लगाकर देखने की कोशिश करेंगे। नीचे देखिए दो पोजीशन मैंने बुक कर लिया है, एक में मुझे पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है और दूसरे में मुझे लगभग डेढ़ सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है। इसको जिसमें मुझे डेढ़ सौ का प्रॉफिट हुआ है, इसको मैंने सेल किया हुआ था कितने में, 86 में मैंने सेल किया था और 80 रुपये में मैंने इसको बाई कर लिया। अभी देखिए ये 75 रुपये पे चल रहा है और रुकता मैं तो थोड़ा और मुझे इसमें प्रॉफिट होता, लेकिन टाइम ख़त्म होने की वजह से मैंने इसको जल्दी बुक कर लिया। तीन बजकर ग्यारह मिनट हो चुके हैं। तो चलिए हम लोग इसमें अपना सबसे पहले स्टॉप लॉस लगाते हैं, जो कि छत्तीस हज़ार आठ सौ के पुट चल रही है। तो इसको मैंने सेल किया हुआ है अस्सी रुपये में और इसमें मैं अपना स्टॉप लॉस लगाता हूँ। तो इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, पोजीशन पे एग्ज़िट का ऑप्शन आ रहा है, एग्ज़िट पे हम क्लिक करेंगे और एसएल पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है, एसएल पे मैंने क्लिक कर दिया और मान लीजिए कि ये अभी चल रहा है एक सौ अट्ठाईस रुपये पे और मुझे स्टॉप लॉस लगाना है एक सौ साठ रुपये पे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं लगाऊंगा एक सौ साठ रुपये लिखूंगा प्राइस में। ठीक है, प्राइस में मुझे लिखना है एक सौ साठ और ट्रिगर आएगा, ट्रिगर में मैं लिखूंगा एक सौ उनसठ, वन फिफ्टी नाइन। ठीक है, मतलब कि जो प्राइस है वहाँ से एक रुपये कम यहाँ पर ट्रिगर प्राइस में हमें लिखना है, ताकि एक सौ उनसठ और एक सौ साठ के बीच में प्राइस जब भी ट्रेड करेगा तो हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। अब स्वाइप टू बाई कर देते हैं हम लोग। ठीक है, अब स्टॉप लॉस हमारा लग चुका है। चलिए हम लोग देखते हैं कि लगा है कि नहीं स्टॉप लॉस। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 159 पे हमारा स्टॉप लॉस लग चुका है, 159 और 160, मतलब कि इसके बीच में जब भी प्राइस आएगा तो हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो जाएगा। ठीक है, ये लग गया हमारा स्टॉप लॉस। अब हम लोग लगाएंगे टारगेट। तो मान लीजिए इसको 80 पे मैंने सेल किया हुआ है, टारगेट लगाना है हमें चालीस रुपये का। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, एग्जिट लिखेंगे और लिमिट पे क्लिक करेंगे। ठीक है, एक सौ पच्चीस रुपये अभी इसका प्राइस चल रहा है। हम लोग इसको टाइप करेंगे चालीस रुपये प्राइस में। ठीक है, खाली हमें प्राइस लिखना है और दूसरा कुछ भी नहीं लिखना है। तो 40 का हमारा यहाँ पर टारगेट लग चुका है। स्वाइप टू बाई करेंगे अगर हम लोग तो यहाँ पर हमारा चालीस रुपये का टारगेट भी लग चुका है। अब हम लोग ऑर्डर बुक में जाकर देखेंगे कि टारगेट और स्टॉप लॉस लग चुका है कि नहीं हमारा। तो ऊपर देखिए टारगेट लगा है चालीस रुपये का और नीचे स्टॉप लॉस हमारा लगा है SL 159 और 160 के बीच में जब भी प्राइस आएगा तो इसी के बीच में हमारा स्टॉप लॉस कहीं पर हिट हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग इसी तरह से अपना स्टॉप लॉस और टारगेट लगाएं, जो लोग ऑप्शन सेलिंग करते हैं वो लोग। ठीक है, थैंक यू.